तो क्या मोदी सरकार राहुल गांधी से उनका बंगला भी खाली कराएगी? जी हाँ, क्या सचमुच राहुल गांधी के इतने बुरे दिन आ गए हैं कि अब उन्हें तुगलक रोड वाला अपना बंगला खाली करना होगा? कुल मिलाकर आसार तो ऐसे ही दिखाई दे रहे हैं। लोकसभा सचिवालय द्वारा सांसदों के लिए बंगलों की एक लिस्ट जारी की गई है। इस लिस्ट में उन बंगलों की जानकारी जो खाली हैं, जिन्हें सांसद अपने लिए मांग सकते हैं, जिनका अलाटमेंट हो सकता है। और सबसे बड़ी चौंकाने वाली बात तो यह है कि इस लिस्ट में कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी के आधिकारिक आवास बारह तुगलक लेन का नाम भी है। राहुल गांधी के पास तो ये बंगला साल 2014 से है, जब वो पहली बार अमेठी से लोकसभा चुनाव जीत कर आए थे। अब कुल मिलाकर सोचने वाली बात यही है कि क्या ये बंगला किसी और सांसद को दे दिया जाएगा। सबसे बड़ी बात यह है कि राहुल गांधी का जो बंगला है वो टाइप एट कैटेगरी का है और सबसे बड़े बंगलों में माना जाता है। हाल ही में राहुल गांधी को अमेठी लोकसभा सीट से हार का सामना करना पड़ा है। अब वे वायनाड से चुनाव जीत गए, इस नाते सांसद तो हैं ही, लेकिन उनके बंगले का नाम यहाँ पर क्यों दिया गया है, यह सोचने वाली बात है। सबसे बड़ी बात यह है कि लोकसभा के नियमानुसार सांसदों को खाली बंगलों की और फ्लैट की एक लिस्ट दी जाती है और सांसदों से कहा जाता है कि वे अपनी पसंद का बंगला चुन लें। उसके बाद वे उसके लिए आवेदन करते हैं। इस बार सांसदों को 517 फ्लैट और बंगलों की लिस्ट दी गई है और चौंकाने वाली बात यही है कि इसमें राहुल गांधी का बंगले का नाम भी शामिल है। तो क्या अब मोदी सरकार राहुल गांधी से उनका यह सालों पुराना बंगला भी छीन लेगी?
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.